Good afternoon students students हम पांचवीं क्लास का हिंदी सब्जेक्ट कर रहे हैं, जिसमें आज हमारा ग्यारहवा पाठ है। ग्यारहवा पाठ क्या है? हमारे पर्व हमारा गौरव। यानी इस पाठ में हमारे देश में मनाए जाने वाले अनेक प्रकार के त्योहारों के बारे में बताया गया है। बच्चों, जैसा आप जानते हैं, हमारा भारतवर्ष एक विशाल देश है, जिसमें अनेकता में एकता समाहित है। अनेकता कैसे है? क्योंकि यहाँ पर अनेक धर्मों को मनाने वाले लोग रहते हैं, अनेक धर्मों में आस्था रखने वाले लोग रहते हैं। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सभी धर्मों के लोग यहाँ पर रहते हैं। और अनेकता में एकता कैसे है? क्योंकि सभी लोग आपस में मिलजुल कर अपनी खुशियाँ, अपने त्योहार मनाते हैं। और आप जानते हैं बच्चों, जैसे कि हमारा सरकार भी, भी सभी धर्मों का समान आदर करती है। कानूनी तौर पर भी हम सभी धर्म जो कानून के समक्ष समान है, कानूनी तौर पर भी सभी धर्मों का समान आदर किया जाता है। क्योंकि हमारे संविधान में हमारे देश को धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र घोषित किया गया है। धर्मनिरपेक्ष का क्या अर्थ होता है? धर्मनिरपेक्ष अर्थात किसी भी धर्म का पक्ष न लेना, निरपक्ष होना, सभी धर्मों को समान रूप से आदर मान देना। तो हमारे देश में सभी धर्मों का समान आदर किया जाता है। हम देखते हैं कि यदि सरकारी अवकाश होली का सरकारी अवकाश होता है तो वैसा ही क्रिसमस डे पर भी होता है और सरकारी अवकाश वैसा ही ईद पर भी होता है, गुरु पर्व पर भी होता है। तो सरकार के समक्ष सभी धर्म समान हैं। तो इस प्रकार से हमारे देश में अनेकता में एकता है। हमारे देश में किस प्रकार के अनेक त्योहार मनाए जाते हैं? हमारे भारतवर्ष में कई ऐसे पर्व हैं। पर्व मतलब त्योहार। कैसे त्योहार हैं? जो महापुरुषों के जन्मदिन के रूप में मनाए जाते हैं, जन्म दिवस के रूप में मनाए जाते हैं। किन महापुरुषों का? ऐसे महापुरुष जिन्होंने कोई जैसे ज्ञान के मार्ग में या फिर हमारे देश की स्वाधीनता के लिए, देश की एकता और अखंडता के लिए अपना जीवन, पूरा जीवन लगा दिया। जैसे कि महात्मा गांधी महात्मा गांधी जिसे हम राष्ट्रीय पिता के नाम से भी जानते हैं, तो राष्ट्रीय पिता का जन्म दिवस कब होता है? दो अक्टूबर। तो दो अक्टूबर का दिन हम गांधी जयंती के रूप में मनाते हैं। महात्मा गांधी जो कि पूरे जीवन अहिंसा और शांति का संदेश देते रहे, शांतिपूर्वक अंग्रेजों को देश छोड़ने के लिए जिन्होंने विवश किया, असहयोग, सविनय अवज्ञा आंदोलन आदि आंदोलनों से उन्होंने शांतिपूर्वक ढंग से देश को स्वतंत्रता दिलवाई। इसलिए उनको राष्ट्रपिता की संज्ञा दी जाती है और 2 अक्टूबर को उनका जन्म दिवस मनाया जाता है। बच्चों 2 अक्टूबर को एक अन्य महापुरुष का जन्म दिवस भी होता है, आप जानते हैं ना किसका होता है? लाल बहादुर शास्त्री। लाल बहादुर शास्त्री जो हमारे दूसरे प्रधानमंत्री थे और जिन्होंने जय जवान जय किसान का नारा दिया था। तो 2 अक्टूबर को जो होता है ये महात्मा गांधी और लाल बहादुर शास्त्री का जन्म दिवस है। गांधी जयंती के रूप में ही इसको मनाया जाता है। इसी प्रकार से हम देखते हैं कि बुद्ध पूर्णिमा, बुद्ध पूर्णिमा क्या है? ये महात्मा बुद्ध का जन्म दिवस है। महात्मा बुद्ध जिन्होंने संसार को जन्म मरण से छुटकारा दिलवाया। महात्मा बुद्ध आप जानते हैं ना, ये एक राजकुमार थे, सिद्धार्थ नाम था। इन्होंने दुनिया के लोगों के दुखों को का निवारण करने के लिए घर त्याग दिया था और इन्होंने तपस्या की थी और इस प्रकार से इन्होंने लोगों को जागरूक किया। तो महात्मा बुद्ध का जन्म दिवस बुद्ध पूर्णिमा के रूप में मनाया जाता है। इसी प्रकार जैन धर्म के तीर्थकर महावीर जैन, महावीर स्वामी जो होते हैं, उनका जन्म दिवस भी महावीर जयंती के रूप में मनाया जाता है। इसी प्रकार से हम देखते हैं कि सिखों के धर्म गुरु जो थे, कौन थे? गुरु नानक देव। गुरु नानक देव के जन्म को नानक जयंती, उसे गुरु पर्व भी कहा जाता है। गुरु पर्व के रूप में नानक जयंती के रूप में मनाया जाता है। इसी प्रकार बच्चों देखते हैं कि अंबेडकर साहब, बाबा भीमराव अंबेडकर, जो कि दलित वर्ग, निम्न वर्ग के हितों के लिए जो आजीवन लड़ते रहे, तो उनको भी अंबेडकर जयंती के रूप में उनका जन्म दिवस मनाते हैं। कबीर साहिब जो कि अनेक कुप्रथाओं का जिन्होंने विरोध किया और जिन्होंने लोगों को ज्ञान का संदेश दिया, कबीर जयंती, रविदास का रवि जयंती के रूप में, तो इस प्रकार से अनेक महापुरुषों के जन्म दिवस को मनाया जाता है, जन्म दिवस जयंती। तो उन इस प्रकार ये भी हमारे पर्व हैं, पर्व के रूप में ही, त्योहारों के रूप में ही उनके जन्म दिवस को मनाया जाता है। इसके अलावा बच्चे हमारे देश में राष्ट्रीय पर्व भी मनाए जाते हैं। राष्ट्रीय पर्व, राष्ट्रीय पर्व कौन से होते हैं? राष्ट्रीय त्योहार जैसे कि पंद्रह अगस्त। पंद्रह अगस्त है, पंद्रह अगस्त को क्या हुआ था? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैतालीस को हम अंग्रेजों की गुलामी से मुक्त हुए थे, हमारा देश स्वतंत्र हुआ था। हम पहले जो ब्रिटिश सरकार के पराधीन थे ना, अंग्रेज़ों के गुलाम थे तो 15 अगस्त उन्नीस को हमारा देश आज़ाद हुआ था, स्वतंत्र हुआ था। तो प्रति वर्ष 15 अगस्त को हम स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं। ये हमारा राष्ट्रीय पर्व है, राष्ट्रीय त्योहार है। इसी प्रकार 26 जनवरी को हम गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। गणतंत्र दिवस क्या है? गणतंत्र दिवस 26 जनवरी को क्या हुआ था बच्चों? 26 जनवरी 1950 को हमारे देश का संविधान लागू हुआ था। 26 जनवरी 1950 को हमारे देश का संविधान लागू हुआ था। प्रति वर्ष 26 जनवरी को हम गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। 15 अगस्त को हम स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाते हैं। ये क्या है? ये हमारे राष्ट्रीय पर्व है। 15 अगस्त पर लाल किले पर हमारे प्रधानमंत्री जो है ध्वजारोहण करते हैं, हमारा राष्ट्रीय ध्वज फहराते हैं, भाषण देते हैं। तो आपने जाना कि हमारे जो पर्व हैं, ये महापुरुषों के जन्म दिवस के रूप में वो राष्ट्रीय पर्व जैसे मनाए जाते हैं। तो इसके अलावा हम अपने अलग अलग धर्मों के जैसे जो हमारे देवता हैं या इनको हम भगवान मानते हैं, पूजते हैं, जो हमारे आराध्य देव हैं, उनका जन्म दिवस भी मनाया जाता है। जैसे कि रामनवमी, हिंदुओं में भगवान रामचंद्र जी का जन्म दिवस कब मनाया जाता है? रामनवमी। तो रामनवमी का जो त्योहार होता है, ये भगवान रामचंद्र जी के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। इसी प्रकार श्री कृष्ण जी के जन्म दिवस के रूप में जन्माष्टमी का त्योहार हम मनाते हैं। इसके अलावा बच्चों, हम अन्य कौन से त्योहार मनाते हैं? इसके बाद आते हैं, अब क्या आता है? नव वर्ष, नया वर्ष। नव वर्ष कब आता है? जो पहला महीना कौन सा होता है? जनवरी। और पहले महीने की पहली तारीख एक जनवरी। तो एक जनवरी को, पहली जनवरी को प्रत्येक वर्ष नव वर्ष के रूप में मनाया जाता है। परंतु हम देखते हैं कि ये तो जैसे जो हमारे भारतीय जो महीने हैं, हमारे देसी महीने, वो जनवरी, फरवरी न होकर क्या होते हैं? वे जैसे कि फागुन, चैत, बैसाख, साढ़ सावन ऐसे होते हैं। तो हमारा जो भारतीय पंचांग है, ये इनसे अलग है। भारतीय पंचांग के अनुसार पहली जनवरी को हम नववर्ष नहीं मनाते, बल्कि ये हर जगह अलग अलग तरीके से जैसे मनाया जाता है। जैसे कि हम देखते हैं कि चैत मास चैत का जो महीना होता है, देसी महीना की बात कर रहे हैं ना, चैत के महीने में शुक्ल पक्ष शुक्ल पक्ष, देखो कृष्ण पक्ष, शुक्ल पक्ष। कृष्ण पक्ष तो जो अंधेरे होते हैं, शुक्ल पक्ष जब चांदनी रातें शुरू होती हैं तो जब से चैत का शुक्ल पक्ष आरंभ होता है तो उस समय से ही आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु आदि में उस दिन को क्या है, नववर्ष के रूप में मनाया जाता है। तमिलनाडु में इसे उगादी पर्व के रूप में नववर्ष मनाया जाता है। तमिलनाडु में इसे क्या कहा जाता है? उगादी उगादी। और महाराष्ट्र में उस दिन नववर्ष किस रूप में मनाया जाता है? गुड़ी पाड़वा। गुड़ी पाड़वा के नाम से महाराष्ट्र में मनाया जाता है। पंजाब के लोग बैसाखी को नववर्ष के रूप में मनाते हैं। असम के लोग पंचांग के पहले दिन को बिहू बिहू त्योहार के रूप में मनाते हैं। और पारसी नववर्ष को नवरोज के रूप में मनाते हैं। तो इस प्रकार से हमारे देश के अलग अलग राज्यों में नववर्ष को अलग अलग त्योहारों के रूप में अलग अलग ढंग से मनाया जाता है। इसके बाद हम देखते हैं हम अपने जो प्रत्येक धर्म से संबंधित अलग अलग त्योहार होते हैं, उनके बारे में अब हम जानते हैं। तो जैसे पहले आते हैं मकर संक्रांति, क्योंकि जनवरी का महीना पहला महीना होता है, जनवरी में एक जनवरी को नववर्ष आता है, उसके बाद चौदह जनवरी चौदह जनवरी को क्या होता है? मकर संक्रांति। चौदह जनवरी को प्रत्येक वर्ष मकर संक्रांति के रूप में मनाया जाता है। मकर संक्रांति को यह माना जाता है कि सूर्य जो है उस दिन मकर राशि में प्रवेश करते हैं। इस दिन लोग दान करते हैं, पशुओं को चारा खिलाते हैं, सेवा करते हैं, क्योंकि इस दिन किए हुए धर्म पुण्य का बहुत प्रभाव मिलता है, लाभ मिलता है। तो ये त्योहार भी देश में अलग अलग ढंग से बहुत ही उत्साह और खुशी से मनाया जाता है। मकर संक्रांति को तमिलनाडु में इसे क्या कहा जाता है? पोंगल त्योहार के रूप में मनाते हैं। तमिलनाडु में मकर संक्रांति पोंगल के रूप में मनाई जाती है। बच्चों, यह भी माना जाता है कि भीष्म पितामह ने इसी दिन अपना शरीर त्यागा था। भीष्म पितामह महाभारत में, है ना, जो कि महाभारत के युद्ध में अर्जुन के बाणों से, जिन अर्जुन ने जिसको बाणों की सैया पर सुला दिया था, और बाणों की सैया पर लेटे ही उन्होंने पूरा युद्ध देखा था। और जब पांडवों ने हस्तिनापुर का राज सिंहासन ग्रहण कर लिया, उसके बाद भीष्म पितामह ने अपना शरीर त्यागा था। आप जानते हैं ना, भीष्म पितामह को स्वेच्छा मृत्यु का वरदान था।
उनको मृत्यु अपने आप नहीं आ सकती थी, वो अपनी इच्छा से ही वो मृत्यु को प्राप्त होते हुए थे। तो इस प्रकार से मकर संक्रांति के दिन उन्होंने अपना शरीर छोड़ा था। इसी दिन किसान अपने पशुओं की पूजा करते हैं। केरल में इसे ओणम के रूप में मनाया जाता है, ओणम। ओणम त्योहार के साथ भी बच्चों एक पौराणिक कथा जुड़ी हुई है। हम्म, तो यहाँ पर हम अपने देश में मनाए जाने वाले विभिन्न त्योहारों के बारे में जाना, हमने महापुरुषों के जन्म दिवस के रूप में मनाए जाने वाली जयंतियों, विभिन्न जयंतियों के बारे में जाना, अपने राष्ट्रीय पर्वों के बारे में जाना, हमें ये भी जाना कि नव वर्ष को अलग अलग राज्यों में अलग अलग नामों से मनाया जाता है। आज हम इतना ही करेंगे और अगला कल करेंगे।